टॉपिक नंबर थर्टी टू राजस्थान में संगीत, लोक नृत्य एवं लोकनाट्य संगीत घराने। संगीत घराना प्रणाली तानसेन के वंश से प्रारंभ हुई मानी जाती है। गायन एवं वादन के प्रमुख संगीत घराने। जयपुर घराना मनरंग भूपत खां, ये ख्याल गायन शैली का घराना है। जयपुर का कथक घराना भानुजी, उत्तर भारत के प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य कथक का उद्भव राजस्थान में तेरहवीं सदी में हुआ माना जाता है। यहीं से शेष क्षेत्रों में फैला। पटियाला घराना फतेह अली एवं अली बख्श आलिया फतू, पाकिस्तानी गजल गायक गुलाम अली इसी घराने से संबंधित हैं। जयपुर का बीका बीनकार घराना रज्जब अली खां बीनकार, श्री रज्जब अली जयपुर के महाराजा राम सिंह के दरबार में प्रसिद्ध बीनकार थे। अलादिया खां का घराना अलादिया खां किशोरी अमोणकर इस घराने के प्रसिद्ध गायिका हैं। मेवाती घराना उस्ताद घग्गे नजीर खां पंडित जसराज इसी घराने से संबंधित हैं। डागर घराना बहराम खां डागर महाराजा राम सिंह के दरबारी गायक। ध्रुपद की डागर डागुरवाणी के लिए प्रसिद्ध इस घराने का आदि पुरुष बाबा गोपाल दास इमाम बख्श को माना जाता है, परंतु इसे वास्तविक रूप में प्रवर्तित कर प्रसिद्ध करने का श्रेय बहराम खां डागर को दिया जाता है। जयपुर का सेनिया घराना तानसेन के पुत्र सूरज सेन, ये सितारियों का घराना है। अमृत सेन इस घराने के प्रसिद्ध सितारिये हुए हैं। रंगीला घराना रमजान खां मियाँ रंगीले मियाँ रंगीले जोधपुर के गायक इमाम बख्श के शिष्य थे। राजस्थान के प्रमुख संगीतज्ञ सवाई प्रताप सिंह 1778 से 1803 जयपुर नरेश सवाई प्रताप सिंह संगीत एवं चित्रकला के प्रकांड विद्वान एवं आश्रयदाता थे। इन्होंने संगीत का विशाल सम्मेलन करवाकर संगीत के प्रसिद्ध ग्रंथ राधा गोविंद संगीत सार की रचना करवाई, जिसके लेखन में इनके कवि देवर्षि ब्रजपाल भट्ट का महत्वपूर्ण योगदान रहा। इनके दरबार में 22 प्रसिद्ध संगीतज्ञों और विद्वानों की मंडली गंधर्व बाईसी थी। देवर्षि द्वारकानाथ भट्ट, ब्रजपाल भट्ट, चांद खां, गणपत भारती आदि इनके प्रसिद्ध दरबारी संगीतज्ञ थे संगीतज्ञ थे। ये स्वयं भी ब्रजनिधि उपनाम से काव्य की रचना करते थे। महाराजा अनूप सिंह बीकानेर के शासक जो स्वयं एक विद्या अनुरागी एवं विद्वान संगीतज्ञ थे। प्रसिद्ध संगीतज्ञ भाव भट्ट इन्हीं के दरबार में था। पंडित उदय शंकर उदयपुर में जन्मे श्री उदय शंकर प्रख्यात कथक एवं भेले नर्तक थे।
पंडित रविशंकर, प्रख्यात नृत्यकार पंडित उदय शंकर के अनुज पंडित रविशंकर वर्तमान में विश्व के शीर्षस्थ सितार वादक हैं। इन्हें अमेरिका का प्रसिद्ध संगीत पुरस्कार ग्रेमी पुरस्कार मिल चुका है। पंडित विश्व मोहन भट्ट, जयपुर के विश्व प्रसिद्ध सितार वादक जिन्हें उन्नीस सौ चौरानवे में स्पेनिश गिटार वादक राय कूडर के साथ जुगलबंदी में compact disc a meeting by the river पर प्रसिद्ध ग्रेमी पुरस्कार मिला। इन्होंने एक नई राग गौरिम्मा का सृजन किया। पंडित विश्व मोहन भट्ट ने पश्चिमी गिटार में चौदह तार जोड़कर इसे मोहन वीणा का रूप दिया, जो वीणा सरोद एवं सितार का सम्मिश्रण है। इनके बड़े भ्राता पंडित शशि मोहन भट्ट भी प्रसिद्ध सितार वादक थे। जहीरुद्दीन एवं फैजिया फैयाजुद्दीन डागर डागर घराने के प्रसिद्ध ध्रुपद गायक जिन्होंने ध्रुपद में जुगलबंदी की। जियाउद्दीन खां डागर घराने के प्रसिद्ध ध्रुपद गायक जिन्होंने ध्रुपद में जुगलबंदी की परंपरा स्थापित कर ध्रुपद को नया रूप दिया। जियाउद्दीन खां पद्म भूषण, रहीमुद्दीन खां, रियाजुद्दीन खां डागर सभी इसी घराने के हैं। बन्नो बेगम जयपुर की प्रसिद्ध मांड गायिका जो जयपुर की प्रसिद्ध गायिका व नर्तकी गौहर की पुत्री हैं। प्रमुख संगीत ग्रंथ एवं रचनाकार। नाट्यशास्त्र भरत मुनि, बृहद्वेशी मंतकदेव आठवीं सदी, गीत गोविंद जयदेव बारहवीं सदी, संगीत रत्नाकर दो, शारंगदेव तेरहवीं सदी, मान कुतूहल राजा मानसिंह तोमर, रागमाला राग मंजरी पुंडरीक विठल, संगीत परिजात अहोबल, सरस्वती कंठाभरण चंद्र प्रकाश राजा भोज, संगीत राज संगीत मीमांसा रसिक प्रिया, गीत गोविंद की टीका सूड प्रबंध महाराणा कुंभा, राग चंद्रिका भट्ट द्वारकानाथ, राग रत्नाकर राधा कृष्ण सवाई प्रताप सिंह के काल में, श्रृंगार हार राणा हमीर रणथंभौर, संगीत रत्नावली सोमपाल, राधा गोविंद संगीत सार ब्रजपाल भट्ट, संगीत राग कल्पद्रुम कृष्णा आनंद व्यास मेवाड़, संगीत गुणदीप कवि जान, संगीता अनुराग बीकानेर महाराजा, संगीत विनोद अनूप सिंह, अनूप संगीत विलास, अनूप संगीत रत्नाकर, अनुपांकुश अनूप सागर, अनूप रागमाला। महाराजा अनूप सिंह के दरबारी संगीतज्ञ भाव भट्ट। अनुपराग विलास कुमार गंधर्व ब्रजनिधि ग्रंथावली सवाई प्रताप सिंह की रचनाओं का संग्रह, भात खंडे संगीत शास्त्र, अभिनव पंडित विष्णु नारायण, राग मंजरी हिंदुस्तान संगीत पद्धति भात खंडे।
राजस्थान की लोक गायन शैलियाँ, मांड गायकी। जैसलमेर क्षेत्र में गाई जाने वाली राग मांड राग राज्य की प्रसिद्ध मांड गायिकाएँ स्वर्गीय गौरी देवी बीकानेर, स्वर्गीय हाजन अल्लाह जिलाहबाई बीकानेर, गौरी देवी पाली, मांगीबाई उदयपुर, श्रीमती बन्नो बेगम जयपुर। मांगणियार गायकी राजस्थान पश्चिमी मरुस्थलीय सीमावर्ती क्षेत्रों बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर आदि में मांगणियार जाति के लोगों द्वारा गाई जाने वाली लोक गायन शैली। लंगा गायकी बीकानेर, बाड़मेर, जोधपुर व जैसलमेर ज़िले के पश्चिमी क्षेत्रों में लंगा जाति के गायकों द्वारा गाई जाने वाली गायन शैली सारंगी व कामायचा उसके प्रमुख वाद्य हैं। तालबंदी गायकी ये राजस्थान के पूर्वी अंचल भरतपुर, धौलपुर, करौली एवं सवाई माधोपुर आदि में लोक गायन की शास्त्रीय संगीत परंपरा है। महत्वपूर्ण तथ्य, राजस्थान में प्रथम पारसी थिएटर रंगमंच की स्थापना जयपुर में राम प्रकाश थिएटर के नाम से महाराजा राम सिंह द्वितीय ने 1878 ईस्वी में करवाई थी। झालावाड़ की भवानी नाट्यशाला के राज्य के रंगकर्म जगत का ही अनुपम धरोहर है, जिसका निर्माण वहां के शासक भवानी सिंह ने 1921 ईस्वी में ओपेरा शैली पर करवाया था। पारसी रंगमंच में ख्यातिलब्ध राजस्थानी कलाकारों में स्वर्गीय बाबू माणिक्यलाल डांगी, कन्हैयालाल पंवार, मास्टर नैनूराम, गणपत लाल डांगी, मिस रोली, मिस अलकाव आदि थे। राजस्थानी नाटकों के जनक एवं निर्देशक श्री कन्हैयालाल पंवार थे। हमीदुल्ला स्वतंत्रता के बाद के प्रसिद्ध रंगकर्मी थे, जिन्होंने प्रसिद्ध नाटक दरिंदे एवं एक मुद्दा और लिखा। महाराणा कुंभा की पुत्री रमाबाई भी प्रसिद्ध संगीतज्ञ थी। इनके लिए वागीश्वरी बहुमान का प्रयोग हुआ है। बीकानेर शासक गंगा सिंह ने बीकानेर में गंगा थिएटर का निर्माण करवाया था। हवेली संगीत मध्यकाल में मुस्लिम आक्रांताओं व शासकों द्वारा हिंदू मंदिरों को नष्ट किए जाने के कारण हवेलियों व घरों में स्थापित मंदिरों में विकसित संगीत धारा हवेली संगीत के नाम से प्रसिद्ध हुई। नाथ द्वारा कांकरोली, जयपुर, कोटा, भरतपुर आदि मंदिरों में आज भी हवेली संगीत अपनी विशिष्टता बनाए हुए है। महाराणा कुंभा को अभिनव भरताचार्य एवं नंदिकेश्वर अवतार के विरुद्ध प्राप्त थे। जयपुर के संगीत प्रेमी महाराजा राम सिंह 1835 से 1880 ईस्वी के दरबार के प्रकांड संगीतज्ञों में बहराम खां डागर, प्रसिद्ध बीकानेर रज्जब अली खां, महाराजा के संगीत गुरु गग्गे खुदा बख्श खां, तानसेन के वंशज एवं प्रसिद्ध सितार वादक अमृत सेन एवं मुबारक अली खां थे। राजस्थान के लोकगीत मूमल, जैसलमेर में गाया जाने वाला श्रृंगारिक लोकगीत, ढोला मारू, सिरोही का लोकगीत, गोरबंद, ऊँट के गले का आभूषण गोरबंद पर मरुस्थलीय व शेखावाटी क्षेत्रों में लोकप्रिय गोरबंद गीत प्रचलित है।
ओलू ओलू किसी की याद में गाई जाती है, जैसे बेटी की विदाई पर उसके घर की स्त्रियाँ से गाती है। काजलियो एक श्रृंगारिक गीत है जो विशेषकर होली के अवसर पर चंग पर गाया बजाया जाता है। कुरजा विरहनी द्वारा अपने प्रियतम को संदेश भिजवाने हेतु गाया जाने वाला लोकगीत। घूमर राजस्थान के प्रसिद्ध लोक नृत्य घूमर के साथ गाया जाने वाला गीत। पणिहारी राजस्थान का प्रसिद्ध लोकगीत जिसमें राजस्थानी स्त्री का पतिव्रत धर्म पर अटल रहना बताया गया है। कांगसियो कंधे पर प्रचलित कंगे पर प्रचलित लोकगीत। पावड़ा नए दामाद के ससुराल में आने पर स्त्रियों द्वारा पावड़ा गाए जाते हैं। कामण वर वधु वर को जादू टोने से बचाने हेतु गाए जाने वाले गीत। राती जगह रात भर जागकर गाए जाने वाले किसी देवता के गीत। हिचको अलवर मेवात का प्रसिद्ध गीत। पपैयो दाम्पत्य प्रेम के आदर्श का परिचायक गीत। झोरावा जैसलमेर ज़िले में पति के परदेश जाने पर उसके वियोग में गाए जाने वाले गीत झोरावा कहलाते हैं। सुमटिया भीलनी स्त्री द्वारा परदेश गए पति को इस गीत के द्वारा संदेश भेजा जाता है। दुपट्टा शादी के अवसर पर दूल्हे की सालियों द्वारा गाए जाने वाला गीत। हम सीड़ो उत्तरी मेवाड़ के भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत, इसे स्त्री और पुरुष साथ में मिलकर गाते हैं। पीपली शेखावाटी बीकानेर तथा मारवाड़ के कुछ भागों में स्त्रियों द्वारा वर्षा ऋतु में गाया जाने वाला विरह लोकगीत। हरजस राजस्थानी महिलाओं द्वारा गाए जाने वाले सगुण भक्ति लोकगीत। जलो जलाल वधु के घर से स्त्रियाँ जब वर की बारात का ढेरा देखने जाती हैं तब ये गीत गाया जाता है। रसिया ब्रज भरतपुर धौलपुर आदि क्षेत्रों में गाए जाने वाले गीत। लावणी श्रृंगारिक व भक्ति संबंधी गीत। सीठने गाली गीत जो विवाह समारोह में खुशी व आत्मा आनंद के लिए गाए जाते हैं। सुपना विरहणी के स्वप्न से संबंधित गीत। लांगोरिया करौली के क्षेत्र में कुल देवी कैला देवी की आराधना से गाए जाने वाले गीत। बिछुड़ो हाड़ौती क्षेत्र का एक लोकप्रिय गीत। गुड़ला मारवाड़ क्षेत्र में होली के बाद गुड़ला त्योहार के अवसर पर कन्याओं द्वारा गाया जाने वाला लोकगीत। पंछिड़ा हाड़ौती व ढूंढाड़ क्षेत्र में मेलों के अवसर पर अलगोजे ढोलक व मंजीरों के साथ गाया जाने वाला लोकगीत। कव्वाली ये वीर रस प्रधान गीत है। केसरिया बालम इस गीत में पति की प्रतीक्षा करते हुए एक नारी की व्यथा है, ये एक रजवाड़ी गीत है। मोरिया इस सरस लोकगीत में ऐसी बालिका की व्यथा है जिसका संबंध तो तय हो चुका है लेकिन विवाह में देरी है। ज़ीरो इस गीत में ग्राम वधु अपने पति से जीरा नहीं बोने की विनती करती है। चिरमी इस लोकगीत में चिरमी के पौधे को संबोधित कर बालम ग्राम बालग्राम वधु द्वारा अपने भाई व पिता की प्रतीक्षा के समय की मनोदशा का चित्रण है।
बिंदु, राजस्थान के लोकवाद्य। लोकवाद्य लोक संगीत को एक लयात्मक गति प्रदान करने का साधन है। राजस्थान के प्रमुख लोकवाद्य तत्वाद्य, जिन वाद्यों में तारों द्वारा स्वरों की उत्पत्ति होती है, वे तार या तंतु या तत्ववाद्य कहलाते हैं। इनसे जिन्हें गज की सहायता से बजाया जाता है, वे वितत वाद्य कहलाते हैं, जैसे इसराज, सारंगी आदि। सारंगी, इकतारा, रावणहत्था, जंतर, कामायचा, भपंग, तंदुरा, तंबूरा, रबाज, रबाब, चिकारा, सुरिंदा, दुकाको। बी सुशिर वाद्य, जो वाद्य फूंक कर बजाए जाते हैं उन्हें सुशिर वाद्य कहा जाता है, जैसे बांसुरी, अलगोजा, शहनाई, जिसे नफीरी भी कहते हैं, पुंगी यानी बीन, मशक, बांकिया, बुंगल यानी रणभेरी, सतारा, नड़, मोरचंग, करना, तुरही, नागफणी, मुरला या मुरली, सींगी, सुरनाई। सी अवनद्य या तालवाद्य, इस श्रेणी में चमड़े से मढ़े हुए तालवाद्य आते हैं। मृदंग या पखावज, ढोलक, ढोल, नगाड़ा, नौबत, मांदल, चंग, ढेरू, डमरू, खंजरी, धौसा, तासा, दमामा, टामक, घेरा, डफ, ढाक, कुंडी, बाबूजी के मोटे माटे, कमर, माठ। डी घन वाद्य, जिन वाद्यों में चोट या आघात से स्वर उत्पन्न होते हैं वे घन वाद्य कहलाते हैं। ये धातु निर्मित वाद्य यंत्र हैं जो निम्न हैं: मंजीरा, थाली, झांझ, करताल, घंटा यानी घड़ियाल, चिमटा, बरनी, झालर, घड़ा, घुंघरू, गरासियों की लेजिम, गुरालिया, रमझोल, खड़ताल। राजस्थान के लोक नाट्य ख्याल, ये एक लोक नाट्य की वह विद्या है जिसमें किसी धार्मिक, सामाजिक, ऐतिहासिक या पौराणिक आख्यान को पद्यबद्ध रचनाओं के रूप में अलग अलग पात्रों द्वारा गा गाकर लोक मनोरंजन हेतु लोक नाट्य के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। ख्याल लोक नाट्य में नगाड़ा व हारमोनियम प्रमुख वाद्य प्रयुक्त होते हैं। इसका सूत्रधार हलकारा कहलाता है। राजस्थान के प्रमुख ख्याल विभिन्न क्षेत्रों के अनुसार निम्न हैं। शेखावटी व चिड़ावा के ख्याल, सीकर, खंडेला, चिड़ावा, जाखल आदि क्षेत्र इस ख्याल के प्रसिद्ध अखाड़े रहे हैं। चिड़ावा के स्वर्गीय नानूलाल राणा और धूलिया राणा ख्याल लोक नाट्य के प्रसिद्ध कलाकार रहे हैं। कुचामनी ख्याल, इस ख्याल शैली के प्रवर्तक लच्छी रामजी थे। इन्होंने गोगा चौहान, मीरा मंगल, राव रणमल आदि ख्यालों की रचना की। इस ख्याल का रूप ओपेरा जैसा है। उगम राज इस ख्याल के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। हेला ख्याल, ये दौसा, लालसोट, सवाई माधोपुर आदि क्षेत्रों में प्रचलित है। ये ख्यालों के मुख्य प्रेरक शायर हेला थे। इनसे नौबत वाद्य प्रयुक्त होता है। इसकी प्रमुख विशेषता हेला देना, लंबी टेर में आवाज देना रही है। अली बख्शी ख्याल, अलवर रियासत के मुंडावर ठिकाने के राव राजा अली बख्श के समय से उद्भूत यह लोकनाट्य पूर्वी राजस्थान में प्रसिद्ध है। कन्हैया ख्याल, करौली, सवाई माधोपुर, भरतपुर व धौलपुर क्षेत्र की और कन्हैया के दंगल, कन्हैया ख्याल, रामायण महाभारत के आख्यानों के लिए जाने जाते हैं। कन्हैया लोक संगीत के प्रस्तुतिकरण में मीडिया का महत्वपूर्ण योगदान होता है। कन्हैया में नौबत, घेरा, मंजीर व ढोलक वाद्य प्रयुक्त होते हैं। भेंट के दंगल, धौलपुर का बाड़ी बसेटी क्षेत्र भेंट के दंगलों के लिए जाना जाता है। इनके विषय देवी देवताओं से जुड़े धार्मिक आख्यान होते हैं। तबला, बेला तथा ढप्पू मुख्य वाद्य होते हैं। डपाली ख्याल अलवर, भरतपुर, लक्ष्मण का क्षेत्र ढपाली ख्याल के लिए प्रसिद्ध है। तुर्रा कलंगी मध्य प्रदेश के चंदेरी राज्य के हिंदू संत तुकनगीर तुर्रा एवं मुस्लिम संत शाह अली कलंगी इस नाट्य विद्या के प्रवर्तक माने जाते हैं। राजस्थान में तुर्रा कलंगी लोक नाट्यों का प्रचलन चित्तौड़गढ़, गोसुंडा, निम्बाहेड़ा आदि क्षेत्रों में सहेडू सिंह तुर्रा तथा हमीद बेग कलंगी के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ। तुर्रा कलंगी ख्यालों के दंगल में दोनों पक्ष आमने सामने बैठकर प्रतिस्पर्धा मूलक संवाद करते हैं, जिसे बैठक गम्मत का गाना कहते हैं। तुर्रा कलंगी की शैली को माच कहते हैं। तुर्रा कलंगी में स्त्री पात्रों की भूमिका भी पुरुष ही निभाते हैं। तीसरा रम्मत जैसलमेर बीकानेर क्षेत्र के ख्याल रम्मतों के नाम से जाने जाते हैं। रम्मत लोक नाट्य शैली का प्रारंभ जैसलमेर में हुआ था। जैसलमेर में तेज कवि ने रम्मतों का अखाड़ा प्रारंभ किया था। उन्होंने स्वतंत्रता भावनी, मूमल जोगी भर्तृहरि तथा छेले तंबोलन आदि रम्मतों की रचना की। बीकानेर में आचार्यों का चौक रम्मतों के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध एवं सुव्यवस्थित अखाड़ा है। रम्मतें होली पर फाल्गुन शुक्ला अष्टमी से चतुर्दशी तक आयोजित की जाती है। हेड़ाऊ मेरी की रम्मत का सूत्रपात स्वर्गीय जवाहरलाल जी पुरोहित ने किया। रम्मतें मुख्यतः इन क्षेत्रों के पुष्करणा ब्राह्मणों द्वारा खेली जाती है। रम्मत में मुख्य वाद्य नगाड़ा तथा ढोलक होते हैं। बीकानेर में रम्मतों का मंचन पाटों पर होता है, अतः पाटा संस्कृति बीकानेर की देन कही जाती है। श्री मनीराम व्यास, फागू महाराज, सुआ महाराज, तुलसीराम आदि रम्मतों के लिए प्रसिद्ध कलाकार हैं। चौथा तमाशा जयपुर की लोक नाट्य शैली। इस शैली का प्रादुर्भाव तब हुआ जब सन पंद्रह सौ चौरानवे में अमीर के महाराजा सॉरी आमेर के महाराजा मानसिंह प्रथम ने के समक्ष मोहन कवि वीरचित नाट्य धमाका मंजरी का आमेर में प्रदर्शन किया गया। जयपुर महाराजा प्रताप सिंह ने तमाशा के प्रमुख कलाकार बंशीधर भट्ट को अपने गुणीजन खाने में प्रश्रय देकर इस लोक नाट्य विद्या को प्रोत्साहित किया। तमाशे में सारंगी, तबला, नक्कारा, हारमोनियम ही प्रमुख वाद्य है। होली के दिन जोगी जोगन का तमाशा, होली के दूसरे दिन हीर रांझा, चैत्र की अमावस्या को गोपीचंद की प्रस्तुति, शीतला अष्टमी के दिन जुट्ठन मियाँ का खेल तमाशा किया जाता है। गोपी जी भट्ट, फूल जी भट्ट, मन्नू जी भट्ट, वासुदेव भट्ट तमाशा के अच्छे कलाकार हैं। पांचवा नौटंकी, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर आदि उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती इलाकों में नौटंकी नामक लोक नाट्य का प्रचलन अधिक है। राजस्थान में नौटंकी का प्रचलन डीग निवासी श्री भूरीलाल ने किया। गिरिराज प्रसाद कामा वाले इस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। नौटंकी के प्रसिद्ध खेलों में नकाबपोश रूप बसंत, राजा भर्तृहरि, सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र आदि प्रमुख हैं। छठा गवरी या राई, ये राजस्थान के उदयपुर, डूंगरपुर तथा बांसवाड़ा क्षेत्र में बसे भीलों का प्रसिद्ध लोक नाट्य है। गवरी लोक नाट्य का मुख्य आधार शिव तथा भस्मासुर की कथा है। राखी के बाद से इसका प्रदर्शन सवा माह चालीस दिन तक चलता है। ये राजस्थान का सबसे प्राचीन लोक नाट्य है, जो लोक नाट्यों का मेरु नाट्य कहा जाता है। इस नाट्य में शिव व भस्मासुर का प्रतीक राई बुढ़िया बुढ़िया दोनों पार्वतियों की प्रतिमूर्ति, मोहनी तथा असली पार्वती, दोनों राइयां, खटुकुड़िया, कुटकुड़िया, झामटिया तथा पाट भोपा, ये पाँचों गवरी के मुख्य पात्र होते हैं। अन्य पात्र खेलिए कहलाते हैं। खटकुड़िया इस नाट्य का सूत्रधार होता है। इस नाट्य के विभिन्न कथानक गवरी की घाई नृत्य द्वारा मूल कथानक से जुड़े रहते हैं। बंजारा बंजारी, बादशाह की सवारी, हटिया अम्बाव, बियावड़, शेर सुवर की लड़ाई, खाड़लिया भूत आदि गवरी के मुख्य प्रसंग हैं। इस लोक नाट्य की विशेषता है कि इसे भीलों के अलावा कोई नहीं खेल सका। स्त्रियों की भूमिका भी पुरुषों के द्वारा ही खेली जाती है तथा गवरी के दिनों में स्त्री गमन, मांस मदिरा, हरी सब्ज़ी सेवन पर गवरी पात्रों के लिए पूर्णतः प्रतिबंध होता है।
गवरी की गाय, गम्मत गवरी के विभिन्न प्रसंगों को मूल कथानक से जोड़ने हेतु बीच बीच में किया जाने वाला नृत्य है। सातवां स्वांग, ये भी एक लोक नाट्य का एक रूप है, जिसमें एक ही चरित्र होता है, जो किसी विशेष ऐतिहासिक, पौराणिक, लोक प्रसिद्ध या समाज में प्रसिद्ध चरित्र या देवी देवता की नकल में अपना मेकअप कर उसके जैसी वेशभूषा पहनता है एवं उसी के अनुरूप अभिनय करता है। चैत्र कृष्ण त्रयोदशी को भीलवाड़ा ज़िले के मांडल में नारों का स्वांग बहुत प्रसिद्ध है। बहरूपिया कला भी इससे मिलती जुलती लोक नाट्य विद्या है, जिसमें एक पात्र किसी लोक चरित्र की नकल करता है, उसी के अनुरूप अपनी वेशभूषा एवं मेकअप करता है तथा उसी का अभिनय कर लोगों का मनोरंजन करता है। परशुराम और जानकी लाल इस कला के माहिर कलाकार हैं। जानकी लाल ने विभिन्न देशों में भारत महोत्सव में भारत का प्रतिनिधित्व कर इस कला को विश्व प्रसिद्ध कर दिया। भवाई नाट्य। भवाई मुख्यतः गुजरात का लोक नाट्य है, परंतु राजस्थान के गुजरात के सीमावर्ती इलाकों को भी यह नृत्य नाटिका बहुत लोकप्रिय है। ये लोक नाट्य व्यवसायिक श्रेणी का है। इस नृत्य नाटिका को एक विशेष जाति भवाई जाति के लोग मुख्यतः अभिनीत करते हैं। प्रमुख भवाई लोक नाटक हैं जसमा ओडन, बीकाजी और भागजी। भवाई नाट्य के प्रमुख वाद्य सारंगी, नफीरी, नगाड़ा एवं मंजीरा हैं। पढ़ राजस्थान में प्रसिद्ध लोक देवी देवताओं को जीवन गाथा को पड़ों पर चित्रित करके उसके बांचने की सुगढ़ परंपरा है। पड़ भोपों द्वारा खेली बांची जाती है। दसवां लीलाएँ, इसमें अवतारों के चरित्र का अभिनय, उन्हें रिझाने और उनका गुणगान करने हेतु नृत्य गायकी एवं संवादों के रूप में किया जाता है। राजस्थान में लीलाओं के मुख्यतः दो रूप, रासलीला व रामलीला प्रचलित हैं। का रासलीला रासलीला श्री कृष्ण के जीवन चरित्र पर आधारित होती है। राजस्थान में शिवलाल कुमावत ने इसे विशेष स्वरूप प्रदान किया। राजस्थान में फुलेरा इन लीलाओं का प्रमुख केंद्र रहा। रामलीला, ये भगवान श्री राम के जीवन की लीलाओं पर आधारित लोक नाट्य है। राजस्थान में रामलीला का प्रारंभ रासलीला के बाद हुआ। बिसाऊ, पांटुदा, कोटा तथा भरतपुर के कामा तहसील के जुरहरा की रामलीला अपनी विविधता के लिए प्रसिद्ध रही है। रामत, रामलीला से मिलता एक रूप रामत का रहा है। इसमें पूरा राम जीवन प्रदर्शित नहीं किया जाकर मुख्य मुख्य घटनाओं का प्रभावी मंचन होता है। सनकादिकों की लीलाएँ, गोसुंडा एवं बस्सी इस प्रकार की लीलाओं के मुख्य अखाड़े हैं। बस्सी में यह लीला कार्तिक मास की पूर्णिमा में खेली जाती है। आबू क्षेत्र के गरासिए गणगौर पर गौर लीला करते हैं।
चार बैत टोंक क्षेत्र में खेली जाने वाली संगीत दंगल रूपी लोक नाट्य विद्या, ये पठानी मूल की काव्य प्रधान लोक नाट्य विद्या है। लोक नाट्य शैली टोंक के नवाब फैजुल्ला खां के समय अब्दुल करीम खां एवं खलीफा करीम खां निहंग ने प्रारंभ की। रसिया दंगल भरतपुर डीग क्षेत्र में खेले जाते हैं। कठपुतली लोक नाट्य राजस्थान में कठपुतली लोक नाट्य भी प्रचलित है। सिंहासन बत्तीजी, पृथ्वीराज संयोगिता कथानक, अमर सिंह राठौड़ का खेल आदि प्रसिद्ध कठपुतली लोक नाट्य है। राजस्थान के प्रमुख लोक नृत्य, क्षेत्रीय लोक नृत्य। क्षेत्र विशेष में प्रचलित लोक नृत्य शेखावटी का गींदड़, चंग व ढप नृत्य, जालौर का ढोल नृत्य, मारवाड़ का डांडिया नृत्य, जसनाथी सिद्धों का अग्नि नृत्य बीकानेर में, भरतपुर अलवर का बम नृत्य, झालावाड़ का बिंदौरी नृत्य, नाथ द्वारा का डांग नृत्य। व्यावसायिक लोक नृत्य, पेशेवर जातियों द्वारा जीविका उपार्जन के लिए किए जाने वाले नृत्य, भवाई नृत्य, तेरह ताली नृत्य, कालबेलियों की इंडोनी, पणिहारी, शंकरिया व बागड़िया नृत्य, कंजर जाति का चक्री व धाकड़ नृत्य, कच्ची गोड़ी नृत्य, भोपों के नृत्य, कठपुतली नृत्य। सामाजिक व धार्मिक लोक नृत्य, लोक जीवन में विभिन्न मांगलिक अवसरों, उत्सवों आदि में आत्मा आनंद हेतु किए जाने वाले नृत्य, गरबा नृत्य, घूमर, वीर तेजाजी नृत्य, गुड़ला, गोगा भक्तों के नृत्य। जातीय लोक नृत्य, विशिष्ट जातियों द्वारा किए जाने वाले नृत्य। भीलों के नृत्य, भीलों के नृत्य हैं गैर नृत्य, गौरी नृत्य, राय नृत्य, युद्ध नृत्य, द्विचकी नृत्य, लोक नृत्य, घूमरा। गरासियों के नृत्य हैं वालर, लूर, कूद, मांदल, गौर, जवारा, मोरिया। कथौड़ी जाति के नृत्य हैं मावलिया नृत्य, होली नृत्य। मेवों के नृत्य हैं रणबाजा और रतवई। अन्य नृत्य हैं भील, मीणों का नेजा, बालदिया, गुजरों का चरी नृत्य, सहरियों का शिकारी नृत्य। प्रमुख लोक नृत्य, गैर नृत्य, मुख्यतः होली पर भील पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कणाना बाड़मेर में गैर नृत्य प्रसिद्ध है। गवरी या राई उदयपुर संभाग के भीलों का धार्मिक नृत्य जो भाद्रपद माह से आश्विन शुक्ला एकादशी तक नृत्य किया जाता है। नाटिका के रूप में ये मंचित किया जाता है। इसके साथ शिव और भस्मासुर की पौराणिक कथा संबंध है। वालर नृत्य महिलाओं और पुरुषों द्वारा सम्मिलित रूप से दो अर्धवृत्तों में अत्यंत धीमी गति से बिना वाद्य के किया जाने वाला गरासियों का प्रसिद्ध नृत्य। जवारा नृत्य होली दहन से पूर्व उसके चारों ओर घेरा बनाकर ढोल के गहरे घोष के साथ गरासिया स्त्री पुरुषों द्वारा किया जाने वाला सामूहिक नृत्य है। कथौड़ी जनजाति के नृत्य, मालविया नृत्य नवरात्रि में नौ दिनों तक देवी देवताओं के गीत गाते हुए कथौड़ी जनजाति के पुरुषों द्वारा समूह में किया जाने वाला नृत्य। मेवों के नृत्य, रणबाजा नृत्य, ये मेवों में प्रचलित एक विशेष नृत्य है जिसमें स्त्री और पुरुष दोनों भाग लेते हैं। रतवई नृत्य अलवर क्षेत्र की मेव महिलाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य। चक्री नृत्य ढप ढोलक मंजीरा तथा नगाड़े की लय पर कंजर बालों द्वारा गीत गाते हुए तेज रफ्तार से किया जाने वाला चक्राकार नृत्य। यह नृत्य हाड़ौती अंचल का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। बालदिया नृत्य, बालदिया एक घुमंतु जाति है जो गैरू को खोदकर बेचने का व्यापार करती है। ये नृत्य इनके इसी कार्य को चित्रित करते हुए किया जाता है। शिकारी नृत्य, ये सहरिया जनजाति का नृत्य है। भील मीणों का नेजा नृत्य, खैरवाड़ा उदयपुर व डूंगरपुर के भील मीणों द्वारा होली के अवसर पर किया जाने वाला रुचिप्रद खेल। गुजरों का चरी नृत्य, किशनगढ़ अजमेर के आसपास के क्षेत्र में गुजर जाति की महिलाओं द्वारा गणगौर, जन्म, विवाह आदि मांगलिक अवसरों पर किया जाने वाला नृत्य। किशनगढ़ की श्रीमती फलकूबाई का इस नृत्य को लोकप्रिय बनाने में अद्वितीय योगदान है। विभिन्न क्षेत्रीय नृत्य, गींदड़ नृत्य, शेखावटी क्षेत्र, सुजानगढ़, चुरू, रामगढ़, लक्ष्मणगढ़, झुंझुनू, सीकर और आसपास के क्षेत्रों में होली के त्योहार पर डांडा रोपण से लेकर होली दहन तक केवल पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य। चंग नृत्य, शेखावाटी क्षेत्र में होली के दिनों में केवल पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य। कच्ची गोड़ी नृत्य, ये शेखावाटी क्षेत्रों में कुचामन, परबतसर, डीडवाना आदि क्षेत्रों में विवाह आदि के अवसरों पर किया जाता है। झालोर का ढोल नृत्य, भीनमाल सिवाना झालोर के सांचलिया संप्रदाय में विवाह के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य। इस नृत्य को प्रकाश में लाने का श्रेय भूतपूर्व मुख्यमंत्री श्री जयनारायण व्यास को है। डांडिया नृत्य, ये मारवाड़ का प्रतिनिधि नृत्य है। अग्नि नृत्य, इस नृत्य का उद्गम बीकानेर के कतरियासर ग्राम में हुआ। इस नृत्य में जसनाथी संप्रदाय के सिद्ध लोग जलते हुए अंगारों के ढेर घूणा के चारों ओर पानी का छिड़काव कर जसनाथी के गीत गाते हुए गुरु की आज्ञा से फतेह फतेह कहते हुए अग्नि पर नृत्य करते हैं। यह नृत्य फाल्गुन और चैत्र मास में किया जाता है। बीकानेर के स्वर्गीय महाराजा गंगा सिंह जी इस नृत्य के सबसे बड़े संरक्षकों में थे। बम नृत्य अलवर भरतपुर क्षेत्र में होली के अवसर पर नई फ़सल आने की खुशी में केवल पुरुषों द्वारा नगाड़ों की ताल पर किया जाने वाला नृत्य। बिंदौरी नृत्य झालावाड़ क्षेत्र का प्रमुख नृत्य जो गैर शैली का नृत्य है एवं होली या विवाह उत्सव पर किया जाता है। नाथ द्वारा का डांग नृत्य राजसमंद ज़िले के नाथ द्वारा क्षेत्र में होली के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य। व्यावसायिक लोक नृत्य भवाई नृत्य ये उदयपुर संभाग में बसने वाली भवाई जाति का एक नृत्य है, जिसकी मुख्य विशेषताएँ नृत्य अदायगी, शारीरिक क्रियाओं के अद्भुत चमत्कार तथा लयकारी की विविधता है। प्रमुख कलाकार कजली कुसुम द्रौपदी। तेरह ताली राजस्थान में कामड़ जाति की महिलाओं और पुरुषों द्वारा बाबा रामदेव की आराधना में डीडवाना।
पोकरण पातराणा गाँव उदयपुर में तेरह मंजिलों की सहायता से तेरह तरह की भंगिमाओं के साथ बैठे बैठे नृत्य किया जाता है। प्रमुख कलाकार मांगीबाई, मोहनी, नारायणी, लक्ष्मण दास कामड़ आदि हैं। कालबेलिया नृत्य, ये कालबेलिया जाति की महिलाओं द्वारा किए जाने वाला नृत्य है, जिसमें शरीर की लोच का प्रदर्शन देखते ही बनता है। नृत्य के दौरान आँखों की पुतलियों से अंगूठियाँ और मुँह से नोट उठाने जैसे हैरत अंगेज कारनामे किए जाते हैं। गुलाबो प्रमुख कालबेलिया नृत्यांगना है। कालबेलियों के प्रमुख नृत्य इंडोनी, शंकरिया, पणिहारी, बागड़िया, चक्री हैं। घूमर, ये लोक नृत्यों का सिरमौर है। घूमर राजस्थान की महिलाओं का सर्वाधिक लोकप्रिय एवं रजवाड़ी लोक नृत्य है। शास्त्रीय राग पर आधारित नृत्य में मंथर गति से महिलाओं द्वारा समूह में चक्कर काटते हुए अपनी ही धुरी पर गोल घूमते हुए गणगौर और नवरात्रि पर्व पर ये नृत्य किया जाता है। गरबा गरबा गुजरात का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। राजस्थान में ये बांसवाड़ा डूंगरपुर क्षेत्र में प्रचलित है। महिलाओं द्वारा किया जाने वाला ये नृत्य नवरात्रि पर किया जाता है। गुड़ला नृत्य, ये चैत्र कृष्णा आठ को स्त्रियों तथा बालिकाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, जिसमें वे सिर पर कई छेद वाले मटके में जलता दीपक रखकर गुड़लिया गीत गाती हुई नृत्य करते हुए गाँव में घूमती हैं। वस्तुनिष्ठ प्रश्न। महाराजा सवाई प्रताप सिंह के आश्रय में राधा गोविंद संगीत सार के निर्माण का श्रेय किसे है? देवर्षि भट्ट ब्रजपाल को। प्रश्न दो, जयपुर के कत्थक घराना के प्रवर्तक भानुजी। तीन, मोहन वीणा के निर्माता पंडित विश्व मोहन भट्ट। प्रश्न चार, संगीत रत्नाकर के रचनाकार कौन है? शारंगधर। प्रश्न पाँच, राजस्थान के किस शासक ने प्रसिद्ध संगीतज्ञों एवं विद्वानों की मंडली गंधर्व बाईसी को अपने दरबार में संरक्षण दे रखा था? आंसर सवाई प्रताप सिंह। प्रश्न छह, कौन सा तत्ववाद्य नहीं है? आंसर नौबत। प्रश्न सात, राजस्थान का प्रसिद्ध पखावज वादक है पंडित पुरुषोत्तम दास। प्रश्न आठ, ख्याल शैली के जयपुर घराने के प्रवर्तक माने जाते हैं मनरंग। प्रश्न नौ, ध्रुपद गायकी के लिए वर्तमान में कौन सा घराना प्रसिद्ध है? डागर घराना। प्रश्न दस, मूमल क्या है? आंसर लोकगीत। प्रश्न ग्यारह, तेरह ताली नृत्य के लिए प्रसिद्ध है रामदेवरा मेला। प्रश्न बारह, होली के बाद भैया दूज से प्रारंभ होने वाले निहाण लोकोत्सव का आयोजन हाड़ौती अंचल में किस स्थान पर होता है? सांगोद कोटा। तेरह, लांगुरिया नृत्य किस मेले का प्रसिद्ध है? कैला देवी मेला। चौदहवां, लोकगीतों का सर्वाधिक महत्व है परंपराओं के संरक्षण में। पंद्रहवां, वर को जादू टोने से बचाने के लिए स्त्रियों द्वारा गाया जाने वाला गीत क्या कहलाता है? कामड़। सोलहवां, ब्रज भरतपुर धौलपुर क्षेत्र में किस प्रकार की गीतों की प्रधानता है? श्रृंगार रस प्रधान रसिया। प्रश्न सत्रह, कौन सा नृत्य भील जनजाति का नहीं है? आंसर गौर। भील जाति के जन नृत्य हैं गैर गौर, सॉरी, गैर गवरी द्विच की। अठारहवां राजस्थान राज्य का लोक नृत्य है घूमर। उन्नीसवां निम्न में से गुजरों से संबंधित नृत्य कौन सा है? चरी। बीसवां किस नृत्य में गरासिया पुरुष भाग नहीं लेते? लूर नृत्य। गरासिया पुरुष भाग लेते हैं गौर, बालर और कूद नृत्य में। इक्कीसवां अलवर क्षेत्र की मेव महिलाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? रतवई। बाईसवां इसमें से शेखावटी नृत्य कौन सा नहीं है? बम। तेईसवां गुलाबों का संबंध किस नृत्य से मुख्यतः है? कालबेलिया नृत्य। चौबीसवां पैटर्न बनाने की कला के लिए कौन सा नृत्य प्रसिद्ध है? कच्छी गोड़ी। पच्चीसवां रम्मत लोक नाट्य शैली का प्रारंभ किस ज़िले से हुआ? जैसलमेर। छब्बीसवां राजस्थान में तमाशा नाट्य शैली के विकास में किसका योगदान स्तुत्य है? बंशीधर भट्ट का। सत्ताईसवां स्वांग लोक नाट्य कला को विश्व स्तर पर पहचान करने किसने दिलाई? आंसर जानकी लाल ने। प्रश्न अट्ठाईस, सारंगी, नफरी, नगाड़ा व मंजीरा किस लोक नाट्य शैली के प्रमुख वाद्य है? स्वांग, नौटंकी, भवाई। उनतीसवां कामायचा का संबंध निम्न में से किस जाति से है? मांगणियासर। तीसवां राजस्थान में भोपों का मुख्य वाद्य यंत्र है रावण हत्था। इकतीसवां किस नृत्य का प्रमुख वाद्य यंत्र नगाड़ा होता है? गींदड़ नृत्य। बत्तीसवां तेरह ताली नृत्य का प्रमुख वाद्य कौन सा है? मंजीरा। तैतीसवां राजा महाराजाओं के महलों के मुख्य द्वार पर बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र है नौबत। चौतीसवां अली बख्शी ख्याल गायकी सर्वाधिक प्रचलित है आंसर अलवर में। पैंतीसवां ऐसा वाद्य यंत्र जिसका आकार चिलम के समान होता है शहनाई। छत्तीसवां गरासियों द्वारा किए जाने वाले किस नृत्य में वाद्य यंत्रों का प्रयोग नहीं होता? वालर नृत्य में। जिनमें होता है वे नृत्य हैं शंकरिया, वागड़िया, गुड़ला। सैतीसवां भील जनजाति द्वारा किया जाने वाला प्रसिद्ध धार्मिक नृत्य गवरी। अड़तीसवां मरुभूमि के लोकगीत उनकी किस का भावना के परिचायक हैं? उमंग, वियोग, हृदय की पीड़ा। उनचालीसवां अलवर भरतपुर क्षेत्र में होली के अवसर पर भी नई फ़सल की खुशी में किया जाने वाला नृत्य बम नृत्य। चालीसवां कौन सा वाद्य यंत्र आधे कटे नारियल की कटोरी पर खाल मढ़कर बनाया जाता है? रावण हत्था। इकतालीसवां राजस्थान का अति प्रचलित व अति प्राचीन लोक वाद्य कौन सा है? सारंगी।